हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको गेहूं के आटे से बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनाना सिखाऊंगी, वो भी 10 मिनट में। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम एक बैटर बनाएंगे। तो बाउल के अंदर हम लेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा, जो चपाती वाला रहता है वो ही लेना है। आप एक कटोरी या फिर कप का माप सेट कर सकते हैं। उसके बाद हमें लेना है वन फोर्थ कटोरी जितना सूजी। यहाँ पे उसके बाद हम ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। उसके बाद हम ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून जितना चीनी। उसके बाद हम ऐड करेंगे बटर मिल्क या फिर दही का भी यूज़ कर सकते हैं, वो मैंने वन फोर्थ कप लिया है। उसके बाद हम मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और जैसे ही हम इडली का बैटर बनाते हैं बस वैसे ही बनाना है। मिक्स हो चुका है। वही कटोरी के नाप से मैंने आधा कटोरी पहले पानी लिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर और एक आधा कटोरी पानी ऐड करेंगे। तो करीब मैंने एक टोटल एक कटोरी पानी ऐड किया है। आप देखेंगे कि अभी और पानी नहीं लगेगा। बस तो हमें उसको अच्छे से मिक्स करना है, फेंटना है ताकि कोई लम्स ना रहे। गेहूं का आटा थोड़ा चिप चिपा रहता है जब हम भिगोते हैं तब, तो उसको अच्छे से फेंटिए ताकि बिल्कुल गुठली ना रहे। बस तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आटा बहुत ही अच्छे से फेंट के एकदम परफेक्ट हमारा स्मूथ बैटर बन के तैयार हो चुका है। बस तो आपको ऐसे ही रखना है, इस तरीके से कंसिस्टेंसी बहुत ही पतला ना हो जाए उस बात का भी ध्यान रखें। उसके बाद हमें इंस्टेंट बनाना है तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे आधा चम्मच इनो यानी कि फ्रूट सॉल्ट। आप अगर आपके पास खाने का सोडा है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके अंदर मैंने डाला है एक चम्मच पानी ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो आप देखेंगे जो हमारा बैटर है वो अच्छे से फ्लफी हो गया है। तो बस अभी हम वेट नहीं करेंगे, हमारा जो नाश्ता यानी कि इंस्टेंट उत्तपम है वो बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने सब्जियां में टमाटर, कैप्सिकम, यहाँ पे प्याज और थोड़े से कटे हुए फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते लिए हैं। आप अपने पसंद के कोई भी सब्जी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा फ्राई पैन गरम करने के लिए रख दिया है। आप ये नाश्ते को तवे पे भी बना सकते हैं नॉन स्टिक का। तो उसमें से हमने जो बैटर बना के रखे उसके अंदर से हम डेढ़ चम्मच जितना बैटर फैलाएंगे। हमें बैटर को ठीक ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो बस हमें हल्के हाथ से फैलाना है। एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है हमारा जो पैन। गैस की आंच हमें एकदम स्लो रखनी है। जैसे ही ये फैल जाए हमारा बैटर, उसके बाद हमें जो वेजिटेबल है एक एक करके ऐड करनी है। तो आप देखेंगे कि बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। बस इसी तरीके से मैंने थोड़ा-थोड़ा सब्जी को ऐड कर दिया है। तो सारी सब्जी ऐड होने के बाद हमें ऊपर से थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करना है। आप चाहे तो ग्रीन चिली बारीक कटे हुए इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ग्रीन लाल मिर्च पाउडर को स्प्रिंकल कर लिया है। हम थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे, आप बटर भी ऐड कर सकते हैं। ये सीख जाने के बाद आप इसके ऊपर चीज़ भी डाल सकते हैं। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा। तो बस हम हल्के हाथ से उसको प्रेस कर लेंगे। आप देखेंगे हमारा जो उत्तपम है वो नीचे से अच्छे से सीख गया है। तो बस अभी हमें उसको पलटा लेना है। जब तक आप सब्जियां डालेंगे उतनी ही सेकंडों में ही ये नीचे से भी बहुत ही अच्छे से सीख जाएगा। तो एकदम हल्के हाथ से ही हमें उसको पलटाना है ताकि जो ऊपर की सब्जियां है वो निकले ना। तो ये देख सकते हैं आप पैन से अलग हो चुका है। बस एकदम हल्के हाथ से हम उसको पलटा लेंगे। बहुत ही आसानी से ये पलट जाता है। तो आप देखेंगे कि मैंने अच्छे से उसको पलटा दिया है और उसको और नीचे के साइड से हम एक से दो मिनट के लिए सेकेंगे। आप देखेंगे नीचे से एकदम क्रिस्पी दिख रहा है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता ये सुबह में आप बना सकते हैं। आप उसको चटनी के साथ या फिर टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। तो बस हमारा जो ये इंस्टेंट वाला गेहूं का आटे वाला हेल्दी नाश्ता जो है बन के तैयार हो चुका है। सेम तरीके से हम बना लेंगे। आपने जो बैटर बताया है उसमें से आप चार मीडियम साइज़ के उत्तपम बना सकते हैं। तो आप भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको ये सारी रेसिपी गुजराती में देखनी है तो आप हमारी चैनल गुजराती किचन में जाके आप हमारी सारी रेसिपी गुजराती में भी देख सकते हैं। तो मिलती हूँ एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।